दोस्तों, क्या आप जानते हैं आपका जो hdfc bank का क्रेडिट कार्ड है, उस क्रेडिट कार्ड से मिला जो rewards point है उसे आप कैश में भी बदल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल 100% जेन्युइन है। मैं आप सभी को इस वीडियो में लाइव दिखाने वाला हूँ कि आप अपना क्रेडिट कार्ड का जो rewards point है उसे कैश में किस प्रकार से बदल सकते हैं। दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है यूट्यूब के official channel firstwalllivetesting information that is real. हमारे चैनल के माध्यम से लगातार आपको finacial infromation मिलती रहे, उसके लिए आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही में नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर कर ले, इससे आने वाली हर नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों, हमें अपने rewards point को कैश में बदलने के लिए क्रेडिट कार्ड का नेट बैंकिंग लगेगा। यदि आपके पास पहले से hdfc bank का क्रेडिट कार्ड का नेट बैंकिंग है तो आप इजीली अपने rewards point को कैश में बदल पाओगे। hdfc bank के हाल ही में जो नए यूजर्स हैं, जिन्होंने अभी-अभी क्रेडिट कार्ड लिया है, उनके पास नेट बैंकिंग नहीं है, वह किस प्रकार से अपना नेट बैंकिंग बना पाएंगे ऑनलाइन, उसके लिए हमने इस चैनल के ऊपर एक अलग से वीडियो बना रखा है। चैनल पर आप विजिट करके वह वीडियो देख सकते हैं और अपना यहाँ पर क्रेडिट कार्ड का नेट बैंकिंग बना सकते हैं। तो हमारे पास ऑलरेडी नेट बैंकिंग बना हुआ है, हम यहाँ पर लॉगिन प्रोसेस करके पूरा डिटेल देख लेते हैं और यहाँ पर लाइव अप्लाई करके मैं आप सभी को दिखाने वाला हूँ और आप भी इस प्रोसेस के माध्यम से अपना जो rewards point है उसे कैश के अंदर बदल सकते हैं। दोस्तों, rewards point को कैश में बदलने के लिए आप सभी को आ जाना है अपने मोबाइल के या पीसी के गूगल ब्राउज़र में। यहाँ आपको सर्च करना है HDFC credit card net banking. आप जैसे ही यह सर्च करेंगे आपके सामने इस प्रकार का एक नेक्स्ट पेज शो होगा। यहाँ आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है credit card net banking manage your credit card online. आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का एक नेक्स्ट पेज शो होगा। दोस्तों, यदि आपको यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तो आप टेंशन ना ले, आपको थोड़ा नीचे आना है। यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाता है लॉगिन टू नेट बैंकिंग, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो सेविंग अकाउंट है उसका नेट बैंकिंग आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल हम यहाँ पर क्रेडिट कार्ड का नेट बैंकिंग ओपन करने वाले हैं। यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाता है क्रेडिट कार्ड ओनली लॉगिन, हर आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का एक नेक्स्ट पेज शो होगा, welcome to HDFC bank net banking. यहाँ पर आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड फिल करना है और लॉगिन पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों मैं यहाँ पर अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड फिल कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे का नेक्स्ट प्रोसेस दिखाता हूँ। उससे पहले दोस्तों अभी तक आपने Video को लाइक नहीं किया तो Video को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाली ऐसी नई नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। यहाँ दोस्तों आपको अपना कार्ड का डिटेल देखने को मिलेगा कि आपका यहाँ पर जो कार्ड है उसमें कितना अमाउंट यहाँ पर जा चुका है, कितना अवेलेबल है, ये सारा अमाउंट यहाँ पर चेक कर सकते हैं। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके यहाँ पर दोस्तों आप अपने क्रेडिट कार्ड का सारा डिटेल चेक कर सकते हैं कि कितना पैसा आपका बचा है, कितना पैसा यहाँ पर जा चुका है, कितना रिवार्ड्स पॉइंट आपको मिला है और आप अपने क्रेडिट कार्ड को यहाँ से मैनेज कर सकते हैं, उसका पिन आप चेंज कर सकते हैं। ऑन स्क्रीन के ऊपर आप सभी देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पर जो रिवार्ड्स पॉइंट है वह 3912 है और इन 3912 पॉइंट्स का मुझे यहाँ पर कितना कैश मिलने वाला है ये आगे आप सभी पूरा लाइव देखने वाले हैं। rewards point को रिडीम करने के लिए आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिल जाता है रिडीम रिवार्ड पॉइंट, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे आपको इस प्रकार का एक कंफर्म पेज देखने को मिलेगा। You will now be taken to rewards point redeems and login out of HDFC bank net banking. आपको यहाँ कंफर्म पर क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे आपको एक नए पेज पर रिडायरेक्ट किया जाएगा, भेजा जाएगा। ऑन स्क्रीन के ऊपर आप सभी देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पर 3900 कुछ पॉइंट था, बट यहाँ पर मेरा जो अवेलेबल rewards point है जो मुझे यहाँ पर रिडीम करना है वह यहाँ पर 3430 है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो मेरा बचा हुआ जो पॉइंट्स है वह भी यहाँ अपडेट नहीं हुआ है। जैसे ही वह यहाँ पर अपडेट होगा उसे भी मैं यहाँ पर इस प्रोसेस के माध्यम से कैश में बदल सकता हूँ। दोस्तों यहाँ आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा अपने rewards point को कैश में बदलने के लिए। यहाँ आप प्रोडक्ट्स कैटलॉग के माध्यम से भी अपना यहाँ पर रिवार्ड पॉइंट कैश में बदल सकते हैं, इंस्टा वाउचर के माध्यम से भी बदल सकते हैं और कैश का आपको अलग से ऑप्शन मिल जाता है। एयर मेल्स के माध्यम से भी आप यहाँ पर बदल सकते हैं। कैश के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जितना रिवार्ड्स पॉइंट है उसका इक्वल अमाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर 3430 यहाँ पर पॉइंट है, उनका 686 अमाउंट मुझे यहाँ पर मिल जाएगा। यदि दोस्तों आप अपना जो रिवार्ड्स पॉइंट है उससे कैश में बदलना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर अपना रिवार्ड्स पॉइंट एंटर करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक अमाउंट दिखाई देगा जो आपको यहाँ पर मिलेगा। आपको उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर उस अमाउंट का डिटेल शो होगा। यहाँ आपको इस पर टिक करना है ड्यूरिंग द सेटलमेंट पे और आपको रिडीम नाउ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका जो यहाँ पर hdfc bank का क्रेडिट कार्ड है उसके अंदर आपका जो ये पैसा है वह यहाँ पर क्रेडिट हो जाएगा।
फ़िलहाल दोस्तों मैं यहाँ पर अपना जो रिवार्ड्स पॉइंट है उसे कैश में नहीं बदलने वाला हूँ। मैं यहाँ पर उसे इंस्टा यहाँ पर जो वाउचर है उसके अंदर बदलने वाला हूँ। तो उसका प्रोसेस भी आप इस प्रकार से देख सकते हैं और रिडीम कर सकते हैं अपना पॉइंट। यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाता है इंस्टा वाउचर का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने वह सारे वाउचर शो होंगे अलग-अलग कंपनियों के। जिस कंपनीज के अंदर आपको अपना वाउचर यहाँ पर रिडीम करना है उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ पर अमेज़न का यहाँ पर गिफ्ट वाउचर यहाँ पर सिलेक्ट करने वाला हूँ। यदि आप भी ज़्यादा अमेज़न का यूज करते हैं तो आप वह यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ दोस्तों आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है अमेज़न पे गिफ्ट कार्ड में, इसके अंदर यहाँ पर रिडीम करने वाला हूँ क्योंकि दोस्तों मैं अमेज़न ज़्यादा यूज करता हूँ और ईज़िली मेरा यहाँ पर रिडीम भी हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर ऑप्शन मिलता है बाय नाउ का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको ड्यूरिंग द पर टिक करना है। उसके बाद आपको रिडीम नाउ पर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे आर श्योर, आपको इसे ओके कर देना है। जैसे ही आप ओके करेंगे तो आपका यहाँ पर सक्सेसफुली जो रिडीम पॉइंट है वह रिडीम हो जाता है। ऑर्डर नंबर आपको यहाँ पर मिल जाता है। दोस्तों इस वाउचर का जो कूपन कोड है वह आपको मेल के ऊपर मिल जाएगा। उस मेल पे मिलेगा जो आपने अपने क्रेडिट कार्ड में दी है। वहां से आपको अमेज़न पे रिडीम कर लेना है। अमेज़न के ऊपर आप अपने कूपन कोड को किस प्रकार से रिडीम करेंगे उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है। वह वीडियो देखने के लिए आप चैनल पर विजिट करें। दोस्तों ये था hdfc bank के क्रेडिट कार्ड का रिवार्ड्स पॉइंट में कैश में बदलने का लाइव प्रोसेस। आई होप कि यह information आप सभी के लिए यूजफुल हो। हमारे चैनल के माध्यम से लगातार आपको ऐसी नई नई अपडेट्स मिलती रहे, उसके लिए आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही में इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस information से रिलेटेड आपके कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।